मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को प्रेस करिए जिससे लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलता रहे। Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज मैं आपके साथ Homemade mango fruity की recipe शेयर करूंगी। बहुत ही डिलीशियस और यमी और झटपट से बन जाने वाली recipe है। बहुत ही आसान है इसे बनाना। आजकल mango का सीज़न है, आम आ रहे हैं बहुत ही अच्छे मार्केट में, तो इस recipe को ज़रूर ट्राई करें। इसे बनाकर आप छोटे-छोटे बॉटल में भरकर फ्रिज में भी स्टोर करके रख सकते हैं और जब भी बच्चों का मन करे वो निकाल कर इसे पी सकते हैं। बच्चों और बड़ों को बेहद पसंद आती है। इसे बनाकर आप अपने मेहमानों को भी सर्व कर सकते हैं। तो आइए देखते हैं डिलीशियस और यमी homemademangofruity को बनाने के लिए किन-किन चीज़ों की ज़रूरत होती है और इसे कैसे बनाते हैं। तो mangofruity बनाने के लिए सबसे पहले मैंने इसमें दो cup chopped किए हुए आम लिए हुए हैं। आम को मैंने चॉप कर लिया है और वन फोर्थ cup मैंने कच्चा आम चॉप करके लिया हुआ है। और ये मैंने थ्री फोर्थ cup चीनी ली है। चीनी की क्वांटिटी आपके आम के ऊपर है। अगर आपका आम ज़्यादा मीठा है तो आप क्वांटिटी कम कर सकते हैं, कम मीठा है तो आप इसकी क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। चीनी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब एक मिक्सर ग्राइंडर लेंगे, उसमें पके हुए आमों को और जो मैंने कच्चा आम लिया था उसे डाल देंगे और साथ के साथ इसमें चीनी डाल देंगे और इसकी लिड लगाकर इसे एक बारीक सा एक स्मूथ सा पेस्ट तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए मैंने आम को पीस कर इसका पेस्ट तैयार कर लिया है और अब हम इसे स्ट्रेन करेंगे। तो ये देखिए मैंने इसे स्ट्रेनर में डाल दिया है और अब हम इसमें एक cup पानी डालेंगे मिक्सी के जार में और इसको हम अच्छी तरह से हिलाकर अच्छी तरह से इसको जार को और हम वापस से अपनी जो मैंने पल्प रखा था छन्नी में उसमें डाल देंगे। तो एक cup मैंने इसमें पानी लिया है, नॉर्मल पानी लिया है मैंने, आप ठंडा पानी भी ले सकते हैं। और अब हम इसको अच्छी तरह से स्ट्रेन कर लेंगे। अच्छे से इसे दबाते हुए प्रेस करते हुए पूरा हम इसमें पल्प स्ट्रेन कर लेंगे। इस तरह से जब इसमें कोई थोड़े आम के पार्टिकल रह जाते हैं तो वो भी निकल जाते हैं। अभी इसको पीछे से भी मैंने क्लीन कर दिया है, अच्छी तरह से मैंने इसको स्ट्रेन कर लिया है और ये हमारा पल्प तैयार है। इसको हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद हम इसको गैस पर रखकर कुक करेंगे। तो मैं इसको मैंने गैस पर रख दिया है। लो फ्लेम पर इसे कुक करना है, लगातार चलाते हुए लो फ्लेम पर कुक करना है। इसको हमें तब तक कुक करना है जिसमें जब तक इसमें थोड़ा-थोड़ा सा बॉयल नहीं आने लगता है और ये एक ट्रांसलूसेंट सा हमारा ये mango का सिरप तैयार नहीं हो जाता है, तब तक के लिए हमें इसे कुक करना है। बहुत ज़्यादा हमें इसे पकाना नहीं है, बहुत अच्छे से इसको कुक नहीं करना है, बस हल्का हल्का सा इसमें बॉयल आ जाए और ये एक ट्रांसलूसेंट सा हमारा ये सिरप तैयार हो जाए, तब तक के लिए हमें इसे कुक करना है। पाँच से छः मिनट लग जाते हैं इसको लो फ्लेम पर कुक करते हुए। ये देखिए एक ट्रांसपेरेंट सा हमारा ये सिरप तैयार हो गया है। ये देखिए थोड़ा सा ग्लेस आ जाता है इस पर।
इस तरह से हमें इसे तैयार करना है। थोड़ी सी इसमें शाइन आ गई है हमारे सिरप में। इस तरह से हमें इसको तैयार करना और गैस की फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे हम एक बोल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो मैंने इसे एक बोल में डाल दिया है और अब हम इसमें ठंडा पानी ऐड करेंगे। तो मैंने फ्रिज का ठंडा पानी ऐड किया है दो cup, उसको मैं रिकॉर्ड करना भूल गई थी। तो इस स्टेज पर आप इसमें दो cup ठंडा पानी ऐड कर दीजिए। दो cup यानी हाफ़ लीटर इसमें मैंने ठंडा पानी ऐड किया है। फ्रिज का ठंडा पानी ऐड कर दीजिए या फिर आप इसमें दो ट्रे भरकर बर्फ़ भी डाल सकते हैं। तो मैंने फ्रिज का ठंडा पानी दो cup इसमें ऐड कर दिया है, उसे रिकॉर्ड करना मैं भूल गई थी, तो आप इसमें ज़रूर से ऐड कर लीजिएगा। दो cup मेरा टू फिफ्टी एम एल का एक cup है, तो मैंने इसमें दो cup डाला है, हाफ़ लीटर के करीब इसमें मैंने पानी डाला है। इसकी कंसिस्टेंसी देखिए इस तरह से होनी चाहिए, ना बहुत ज़्यादा पतला होना चाहिए ना बहुत ज़्यादा गाढ़ा होना चाहिए। तो अब हम इसे उठाकर फ्रिज में रख देंगे और इसको ठंडा कर लेंगे। ठंडा ठंडा इसे सर्व करना है, तो हम इसे एक घंटे के लिए फ्रिज में रख देते हैं, उसके बाद हम इसे सर्व करेंगे। तो देखिए मैंने इसे एक घंटे के लिए फ्रिज में रख दिया था और फ्रिज में रखते ही ये थोड़ा सा गायब भी हो गया है। बच्चों को ये बेहद ही पसंद आता है, तो अगर ये बच जाता है आपके बनाने के बाद फ्रिज में तो आप इसे ज़रूर से बॉटल में स्टोर करके रखिए, वरना ये बचता नहीं है। अगर आपने एक बार बनाकर फ्रिज में रख दिया तो झटपट से ये चट हो जाता है। अब आप इसे एक ग्लास में डाल दीजिए। ये बहुत ही ज़्यादा ठंडा है, लेकिन आप इसमें आइस क्यूब डालना चाहें तो सर्व करते हुए डालिएगा, पहले से मत डालिएगा, वरना ये हमारा सिरप जो फ्रूटी तैयार हुआ है वो बहुत ही ज़्यादा पतला हो जाएगा और पीने में अच्छा नहीं लगेगा। तो जब आपको सर्व करना हो एक आइस क्यूब डाल दीजिए और ठंडा ठंडा इसे सर्व करिए। बहुत ही डिलीशियस और यमी बनता है, झटपट से बनने वाली recipe है, बनाने में बहुत ही ज़्यादा आसान है। आम का सीज़न है तो इस recipe को ज़रूर से ट्राई करिएगा, बहुत ही डिलीशियस और यमी ये बनकर तैयार होते हैं। मेरी recipe पसंद आती है तो प्लीज़ इसे लाइक करिए, इसे अपने फैमिली और फ्रेंड में शेयर करिए और अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप इसे एक बार सब्सक्राइब ज़रूर करिए। मेरी इस आसान और यमी recipe को एक बार ज़रूर ट्राई करिए। Thank you so much for watching my.